जैपूर के कॉंग्रेस मुख्याले पर नए साल की शुरुआत के साथ कॉंग्रेसी नेताओं ने सनेह मिलन आयुजित कर एक दूसरे को बढ़ाई दी इस मौके पर न्यूज इंडिया संबादाता रहमत उल्ला ने कॉंग्रेसी नेताओं से बात चीद की नहीं साल 2018 की शुरुआ के साथ प्रादेस कॉंग्रेस मुख्याले पर कॉंग्रेस नेताओं ने आपस में सने मिलन कर एक दूसरे को बढ़ाई दी इस वक्त हमारे साथ मौझूद है कॉंग्रेस के वरिष्ट नेताओं गोपाल सिंग इडिवा गोपाल सिंग जी 2017 गुजरा है किस तरह से रहा है और 2018 में किस तरह के उमीद रहेगी राइजिती की दूसरे के दूसरी कॉंट से आपने देखा कि 2017 में गुजराद से जो मोधी जी और बीजेपी की सरकार का दो पतन की सुरुवात हुई है उसका चर्मोत कर्फ 2018 में आप उस समय देखेंगे जब राजिस्थान की तुनाव प्रेनाम आए सब्सक्राइब करेंगे जिसमें हमेशा महिलां की उत्थान के लिए और उनके मान सम्मान के लिए कारें किया गया मैं सब्सक्राइब करेंगे जिसमें पंचायती राज में महिलाओं को चुनाव में चुनाव लड़ने का हग दिया दाजनेतिक भागिदारी थी और उसी के तहत हम सुनिया जी महिलाओं के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं और 33% आरेशन की मार्ग संसद में कर रहे हैं और महिलाओं के लिए मानसमाई और हक्की और गार की लड़ाई के लड़ाई की बात आती है तो कॉंगर्स पार्टी सब्रतम उसमें आगी बरदर का दम उठाती है लेकिन अभी तक वो संसद में वो बिल पास नहीं हुआ और अगर हम पिछले चार साल के कारेकाल की बात करें भ अगर बनेगी रूपेजी दोजार अठारा में दोजार सत्रा में बन गए राहुल गंदी अध्यक्षि और उनका यह नया साल है बहुत बैटरिन तरीके से किस तरह के सुरुआत हो और किस तरह के वह अपना तो जरुश्वाट चुनाओं में किस तरह से वह पकड़ होगा क्योंकि जो अब गिदान साथ चुनाओं के परिणाम आएंगे कंड़ना टक राजिस्तान बत्यप्रदेश 36 गण उसमें निश्चत तोर पे कॉंग्रेस पार्टी मजूदी साथ आईगी सरकार बनाएगी और यह एक तरीके से नई दिशा और नया सवेरा मालने आप तरीके से देश के लिए और प्रदेशों के लिए होगा जहां अब चुनाओं में भारेजनता पार्टी को मात मिलेगी आम जन से दोजर अठार में क्या उमिद रही कि आम जन कांग्रेस को बोट देने को तफपर है आंग्रेज हैं बीजेपी के खुपसासन से तर्ष्त है इसमें बेरोजगार चात्र जो है विल्बू नाराज है यानि 2018 कॉंग्रेस बहुत ही उमिद कर रही है कि 2018 उनके लिए बैतर रहेगा 2017 में उतार जर्ड़ाव जरूर आए केमरा परसंट देने स्पारी के साथ रहमत अलाखान न्यूज इंडिया जैपूर नवश के पहले